उज्जेन जिले के रोहल कला ग्राम पंचयत में भारतिय जन्ता पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्षो और महीदपूर के विधायक बहादूर सीह चोहन पहुचे और 38 लाख रुपे की लागत से बनने वाले नवीन गोशाला का भूमी पूजन किया उज्जेन भारतिय जन्ता पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्षो और महीदपूर के विधायक बहादूर सींग चोहन रोहल कला ग्राम पंचयत में पहुचे और यहाँ पर बनने वाली नवीन गोशाला का भूमी पूजन किया विधायक बहादूर सींग चोहन ने मंचसे संबोधित करते हुए कहा कि मद्धि प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सींग चोहन विकास के आयाम को बढ़ावा देने वाले मुख्यमंत्री हैं उनकी मनशा है कि गोशालाएं ज्यादा से ज्यादा निर्मान हो ताकि गो माता इन गोशालाओं में रह सके मुख्यमंत्री शिवराज सींग चोहान से मैंने जब भी कोई मांग की है उन्होंने उस मांग को पूर्ण किया है जिसके परिणाम यह है कि आज मद्य प्रदेश में महीतपूर का नाम विकास के कामों में सबसे अवल है उजेन से विरेंदर शर्मा की रिपोर्ट अबर अबेस किस पिकार समस्या का निजात हो जाएगा शुकरत होई है किसे कार से किए मद्य प्रदेस में बाहतिया पालटी की सिवराजी की सरकार है और हमरे लोगपरी मुख्यमंद्री जी चाहते हैं गराम पंचात में अक्षी गराम में निरमान हों और जो हमारा गोवन से वसुर्षतर है इसके लिए प्रतेक ग्राम पंचाद में जो जो मुख्य पंचादे हैं बड़ी पंचादे हैं प्रतम चरण में 38-38 लाग रुपे देखकर गोशालाओं का निर्मान किया है जैसे कि आप और हम सब जानते हैं कि हम जब रोडों पर निकलते हैं तो गोमाता रोड पर गुमती रहती है और उनके रेने की व्यवस्ता नहीं है इस दर्ष्टी को रखते हुए गोशालाओं का निर्मान किया गया है आज रोल कला ग्राम पंचाद में 38 लाग की गोशालाओं का भुपुजर करने के लिए हम भार्ची नता पार्ची के सब वरिष्ट निता के ने ततमे में या आया था मुझे पूरी उम्मिद है कि इन्याकी गोशालाओं का निर्मान होद अच्छा होकर गोशालाओं के लिए यह गोशालाओं के लिए यह गोशालाओं अच्छी कामा है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें